नमस्कार, न्यूज क्लिक के खोज खबर कार्यक्रम में आप सबका स्वागत है। गृह मंत्री Amit Shah का सुशासन और इसकी छाप पूरे देश भर में दिखाई दे रही है। बस देश की राजधानी दिल्ली में कुछ खास मेहरबानी है। Delhi Police अपनी सुरक्षा की मांग कर रही है, वकील उधर न्याय की मांग कर रहे हैं। जो आलम है लोकतंत्र का वह जबरदस्त है। वकीलों और पुलिस के बीच हुई झड़प के बाद दिल्ली पुलिसकर्मी बिल्कुल बिफर गए और उन्होंने पहली बार पुलिस हेडक्वार्टर पर घेर कर प्रदर्शन किया। और जो बात उन्होंने कही वो बहुत मार्के की है। उन्होंने कहा कि हमारी भी यूनियन होनी चाहिए जो हमारी मांगों को और हमारी सुरक्षा की बात करे। उन्होंने कहा कि हमारे भी जो मानवाधिकार हैं उनकी रक्षा होनी चाहिए और मौजूदा हुक्मरान ये नहीं कर रहे हैं। यह नज़ारा देखते ही बनता था। उनके हाथ में पोस्टर, how is the जोश, इट इज लो. यह सीधे सीधे मौजूदा हुक्मरान से नाराजगी का ऐलान था। आपको याद होगा उरी फिल्म के इस डायलॉग को इसी साल जनवरी में प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने बॉलीवुड इंडस्ट्री के साथ अपने जो डायलॉग्स थे उसमें वहां पर बोला था। बॉलीवुड में जब वह बोल रहे थे तब बिल्कुल दूसरा ढंग का समा मीडिया में बांधा गया था, लेकिन Modi के इस डायलॉग का जवाब Delhi Police अब दे रही है। वकीलों की गुंडागर्दी कोर्ट परिसर में देश की राजधानी में पहले भी हुई है, हम देख चुके हैं ये सब। खासतौर से 2016 में जब जेएनयू का पूरा मामला चल रहा था, उसकी सुनवाई हो रही थी, उस समय छात्र संघ के जो पूर्व अध्यक्ष कन्हैया कुमार से लेकर जेएनयू में पढ़ाने वाले जो तमाम अध्यापक थे उनके साथ जो पटियाला कोर्ट में जिस तरह की बदसलूकी वकीलों ने की, पिटाई की, वो सारी दुनिया ने देखा। और उस समय यही Delhi Police मूक दर्शक बनी हुई थी। देखिए किस तरह से चीजें चलती हैं, जिसे कुछ लोगों ने कहा कि ये पोएटिक जस्टिस है। हम इस पे बिना कमेंट किए हुए ये कहना चाहते हैं कि Delhi Police आज जिस हाल में है और जो पूरा सीक्वेंस रहा है, जो पूरा घटनाक्रम रहा है, वह लोकतंत्र की मौजूदा हालत को पर्दाफाश करता है। जेएनयू सहित तमाम विश्वविद्यालयों को युद्ध क्षेत्र में तब्दील करने के लिए Modi सरकार तकरीबन उतारू है। जेएनयू से तो Modi सरकार और उसके मंत्रियों की मोहब्बत किसी से भी छुपी हुई नहीं है।
अब इस विश्वविद्यालय को नए सिरे से महंगा करने और सड़े गले नियमों में बांधकर विश्वविद्यालय को एक कैद में तब्दील करने की साजिश रची गई है, जिसका पुरजोर विरोध वहां के छात्र कर रहे हैं। आप देखेंगे ही कि वहां जो प्रोटेस्ट चल रहा है वह ज़बरदस्त है और ये इस विश्वविद्यालय के सर्वाइवल, उसके अस्तित्व का सवाल है। ये सारा घमासान तो चल ही रहा है, इसके बीच जो हमारे दिमाग में सवाल उठता है वह यह कि आखिर क्यों यह सरकार इतनी ज़्यादा नफरत करती है जेएनयू से, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से, हैदराबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी से, जादवपुर और तमाम ऐसे विश्वविद्यालय जो तमाम ढंग के प्रयोग करते रहे हैं, जहां लोकतांत्रिक स्पेस रहा है और जो पढ़ने लिखने में अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त रहे हैं, वहां से इतनी नफरत भाजपा और भाजपा की सरकारों को क्यों रही है? इसका जवाब बहुत आसान सा भाजपा के जो नेता हैं, जो मंत्री हैं, वो खुद ही दे रहे हैं। उनका जो ज्ञान है, वह जो ज्ञान पूरे देश में बांटना चाहते हैं, वह ज्ञान कम से कम इन विश्वविद्यालयों में नहीं पल सकता है। यहाँ पढ़ने वाले लोग सीधे-सीधे चैलेंज करेंगे जब भाजपा का कोई नेता यह बोलेगा कि देसी गाय में सोना है इसलिए उसका दूध पीला होता है और बाकी जो गायें हैं उनमें सोना नहीं होता है। या अंडे को ही ले लीजिए, अंडे पे क्या मेहरबानी है कि अंडा खाकर किस तरह से आप आ, मांसाहार में चले जाएंगे, आपका दिल दिमाग सब खराब हो जाएगा। या बीफ खाने वाले किस तरह से क्या-क्या कर सकते हैं।
वो बच्चों को अंडा खिलाए, जो नहीं खाते हो ना जबरन खिलाए, अंडे में नहीं होता हो कुपोषण दूर, मुर्गे खिलाएगी, बकरे खिलाएगी और जो कुछ बनेगा वो खिलाएगी। बचपन से ही हम ये सिखाएंगे तो तो बड़े जाके वो पता नहीं फिर वो आ, गोश्त तो खाएंगे ही, नरभक्षी ना हो जाए।
ज्ञान चक्षु भाजपा के अंदर जो हैं वो तो जबरदस्त हैं, इसमें तो होड़ लग सकती है और इसके लिए जरूर नोबेल कमेटी के पास प्रस्ताव जा सकता है। जैसे अभी उन्होंने दिया कि दिल्ली जब प्रदूषण से झेल रही थी तब एक मंत्री जो खुद डॉक्टर हैं वह बताते हैं ट्विटर पर कि गाजर खाने से आप इस प्रदूषण से बच सकते हैं। ये जो सारी ज्ञान गंगा भाजपा की और आरएसएस की विश्वविद्यालयों से निकली हुई है, यह ज्ञान गंगा असली ज्ञान के जो केंद्र हैं उन्हें नेस्तनाबूद करना चाहती है, क्योंकि उसे पता है कि यहीं से उसे असली चुनौती मिलेगी। दोस्तों, देश भर में सीवर और सेप्टिक टैंक में जो मौतें हो रही हैं उन्हें रोकने के लिए और जो मृतक के परिजन हैं उनको सही मुआवजा देने के लिए लंबे समय से जंग जारी है।
इस जंग में सफाई कर्मचारी आंदोलन, उनकी टीम और तमाम संगठन लगे हुए हैं। इसमें एक अहम जीत हासिल हुई है तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में, जहां सफाई कर्मचारी आंदोलन की अथक मेहनत और लंबे समय तक प्रयास करने के बाद जो रिपोर्टिंग हुई, उसके बाद वहां के हाई कोर्ट ने खुद एक कमेटी बनाई, वहां पर जो लीगल सेल है उसने मदद की और वहां पर नौ मृतकों के परिजनों को 10 लाख रुपए का मुआवजा दिया गया। ये हम आपको यहाँ बताना चाहते हैं कि Supreme Court का जो 2014 का फैसला था उसके अनुसार तिरानवे के बाद से जितनी भी मौतें हुई हैं उनको अपने आप सरकारों को 10 लाख का मुआवजा देना चाहिए था, लेकिन दुख की बात है कि ऐसा कहीं नहीं हो रहा और हर जगह संगठनों को जबरदस्त मेहनत करनी पड़ रही है इंसाफ की बुनियादी चीज की गारंटी करने के लिए। हैदराबाद में जिन नौ परिजनों को मिला है वहां पर जो लड़ाई है वो लंबे समय से चल रही थी। इस बारे में हमने बात की सफाई कर्मचारी आंदोलन की तेलंगाना संयोजक सरस्वती से।
తెలంగాణ స్టేట్ కన్వీనర్గా పనిచేస్తున్నాను. గత ఇరవై సంవత్సరాల నుంచి నేను సఫాయి కర్మచారి ఆందోళనలో పనిచేస్తూనే ఉన్నాను. అయితే ఈ పనిచేస్తున్న క్రమంలో ఇంతకుముందు చేతులతో మలమూత్రాలు ఎత్తేది అనేది ఒకటి మా ముందుండే. అది అది ఒక పది సంవత్సరాలు దానితో పోరాడి అది దానికి ఒక చట్టం నైన్టీన్ నైన్టీ అనే చట్టం ద్వారా అలాంటివి లేకుండా దాన్ని చేయగలిగాము. అటు తర్వాత అయిపోయింది అనుకునే క్రమంలో మళ్ళీ ఈ సివర్ లైన్లో పనిచేసేది ఇది కూడా చేతులతో నెత్తి ప్రాణాలు పోగొట్టుకుంటున్నారని ఇది ఒకటి మా ముందు వచ్చింది. తర్వాత ఇప్పుడు దీని గురించి కూడా గత ఎనిమిది తొమ్మిది సంవత్సరాల నుంచి చేస్తూనే ఉన్నాం. సివర్ లైన్లో పనిచేసే వాళ్ళ గురించి దిగొద్దని చెప్పి వాళ్ళకి జాగ్రత్తలు, వాళ్ళకి మాస్క్ ఇవ్వాలని పది సంవత్సరాల నుంచి చెప్తూనే ఉన్నాము. ఏ అధికారి స్పందించలేదు. తర్వాత టూ థౌజండ్ థర్టీన్ యాక్ట్ వచ్చిన తర్వాత Supreme Court జడ్జిమెంట్ వచ్చిన తర్వాత కూడా Supreme Court జడ్జిమెంట్ను కూడా గౌరవించకుండా అధికారులు ఇప్పటి వరకు దాన్ని నిర్లక్ష్యం చేశారని నేను అనుకుంటున్నాను. తర్వాత వీళ్ళందరినీ బాధితులు చనిపోయిన వాళ్ళు ఎక్కడెక్కడ ఉన్నారా ఎక్కడెక్కడ ఉన్నారా అని నాలుగు సంవత్సరాలు ఐదు సంవత్సరాల నుంచి వెతుకుతూనే ఉన్నాం.
सरस्वती ने हमें बताया कि लंबे समय से जो सरकार थी तमाम दस्तावेज होने के बावजूद सीवर और सेप्टिक टैंक में मारे गए लोगों को मुआवजा देने में इनकार कर रही थी। कभी वो प्राइवेट ठेकेदार के पास भेज दिया जाता था या कभी एक लाख दो लाख रुपए दिए जाते थे। ये जब खबर छपी और इसको लेकर संगठन आगे आया, उसके बाद कुछ परिवारों को ये राहत मिली है। यहाँ हम ये भी बताना चाहेंगे कि अभी भी बहुत से जो पीड़ित परिवार हैं जिन्होंने अपने परिजनों को सीवर और सेप्टिक टैंक में खोया है, जिनमें से भाग्यलक्ष्मी और मंगम्मा भी शामिल हैं, जो बहुत मुश्किलों में अपना जीवन यापन कर रही हैं, वे अभी भी इस इंसाफ को नहीं हासिल कर पाई हैं। वहां लड़ाई अभी भी जारी है।
दोस्तों, जब हम बात कर रहे हैं उस समय तक महाराष्ट्र में जो दृश्य है वह अपने आप में बहुत दिलचस्प है। सरकार किसकी बनेगी, कैसे बनेगी, लोग बिकेंगे कि नहीं, लोग साथ आएंगे कि नहीं, या वे अयोध्या पर जो फैसला आने वाला है उसका इंतजार कर रहे हैं, कुछ भी हो सकता है। लेकिन एक बात तो साफ हो गई है कि जिस तरह से Amit Shah और प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi मान के चल रहे थे कि महाराष्ट्र में सब कुछ हो जाएगा, उतना आसान नहीं हुआ। यह चुनौती कम से कम वैसी ही दिखाई दे रही है जैसे कर्नाटक में लंबे समय तक चली। किस तरह से जो चुनाव हैं, चुनाव के जो परिणाम हैं, चुनाव किस तरह से कराए जा रहे हैं, झारखंड का चुनाव भी हम देख रहे हैं कि किस तरह से पांच चरणों में कराया जा रहा है, क्यों कराया जा रहा है, लोकतंत्र के जो महीन धागे हैं उन्हें कैसे तोड़ा जा रहा है, इस पर हमें और आपको एक सचेत निगाह बनाए रखनी ज़रूरी है। सच बोलना ज़रूरी है, सच के साथ खड़ा होना ज़रूरी है। बना रहेगा हमारा और आपका साथ। देखते रहिए NewsClick, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए खोज खबर। शुक्रिया।